दोस्तों, आपको पता होगा कि अगर आपको आई.टी.आई डिप्लोमा कोर्स करना है तो इसके लिए जरूरी है कि आप कम से कम मैट्रिक पास हो, आपका जो टेंथ क्लास है वो कंप्लीट हो चुका हो, क्योंकि यहाँ पर टेंथ बेस में ही आपको आई.टी.आई में एडमिशन दिया जाता है। बट दोस्तों, इस वर्ष mp iti के द्वारा एक न्यू अपडेट निकल कर आ रहा है, जिसमें अगर आपने अपनी पढ़ाई आठवीं कक्षा तक ही पूरी की हुई है, अगर आप एट्थ पास हैं तो भी आप आई.टी.आई में एडमिशन ले सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, एट्थ बेस पर यहाँ पर काफी सारी ट्रेड भी अवेलेबल है, आप बहुत सारी ट्रेड से यहाँ पर एट्थ बेस पर आई.टी.आई में एडमिशन ले सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको इससे संबंधित सारी जानकारी बताऊंगा, कौन-कौन सी ट्रेड यहाँ पर एट्थ बेस पर अवेलेबल है, उसके अलावा किस तरह आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, सारी चीजें मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। बस दोस्तों, इससे पहले हम वीडियो को शुरू करें, अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे ऐसे ही कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस मैं अपने चैनल पर लाता हूं तो आपको सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन मिल सके। तो इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए आपको इसकी वेबसाइट पर आ जाना है, I T I M P online dot G O V dot in. यहाँ पर आने के बाद आप देख सकते हैं आपको आठवीं के आधार पर रजिस्ट्रेशन का जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो चुका है। इसकी last date यहाँ पर 30 जून है। 30 जून के पहले ही आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर आवेदन करने से पहले मैं आपको एक जरूरी जानकारी यहाँ पर बता दूं। आवेदन के लिए आपको यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है, लेकिन उससे पहले एक बार हम जान लेते हैं कि आठवीं बेस पर आप किस किस ट्रेड से आई.टी.आई कर सकते हैं, कौन कौन सी ट्रेड यहाँ पर आई.टी.आई में अवेलेबल है एट्थ बेस पर। तो ये चेक करने के लिए हम स्क्रॉल कर नीचे आ जाएंगे। यहाँ पर देखिए लेफ्ट हैंड साइड वेबसाइट पर न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता का जो ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का पेज आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए हमने ऑलरेडी सर्च कर रखा है, यहाँ पर आपको सारी ट्रेड देखने को मिल जाएंगी। आई.टी.आई में जितनी भी ट्रेड है सारी ट्रेड यहाँ से आप देख सकते हैं। और यहाँ पर किस ट्रेड के लिए आपको कितना क्वालिफिकेशन जरूरी है, आपका जो एलिजिबिलिटी है वो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं कि आखिर आप आठवीं क्लास से एडमिशन लेते हैं तो आप किस किस ट्रेड से आई.टी.आई कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने सर्च कर रखा है, आपके सामने सबसे पहली जो ट्रेड आ रही है वो है यहाँ पर कारपेंटर, मतलब आप कारपेंटर ट्रेड में एडमिशन ले सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर आठवीं के आधार पर ही है। उसके अलावा यहाँ पर नेक्स्ट मैं आपको बता दूं, ड्रेस मेकिंग पर भी आप एडमिशन ले सकते हैं एट्थ बेस पर। इस तरह से मैंने यहाँ पर सर्च किया, आपके पास टोटल 5 ट्रेड हैं, ये मैंने आपको 2 ट्रेड बता दी। उसके अलावा यहाँ पर मेसन है, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन, उसके अलावा अगली ट्रेड यहाँ पर पेंटर जनरल, तो इससे भी आप आई.टी.आई कर सकते हैं एट्थ बेस पर। उसके अलावा यहाँ पर स्विंग टेक्नोलॉजी की भी एक ट्रेड है। तो यहाँ पर आपके सामने 5 ट्रेड हैं जिसमें आप आठवीं के आधार पर एट्थ बेस पर आप आई.टी.आई में एडमिशन ले सकते हैं और इससे आप आई.टी.आई कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों अगर आपको आठवीं अगर आपने कंप्लीट कर लिया, उससे अगर आप इसमें आवेदन करना चाहते हैं तो आप इसकी वेबसाइट पर सबसे पहले आ जाएंगे। यहाँ पर देखिए आपको अलग-अलग सेक्शन मिल जाएगा, रजिस्ट्रेशन आठवीं के आधार पर और रजिस्ट्रेशन दसवीं के आधार पर। तो अगर आप टेंथ बेस पर अप्लाई कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर सेकेंड ऑप्शन पर क्लिक करना, लेकिन अगर आप आठवीं बेस पर अप्लाई कर रहे हैं, आठवीं के आधार पर अप्लाई कर रहे हैं तो आपको फर्स्ट ऑप्शन में क्लिक करना होगा। उसके बाद इसी पेज से आप चॉइस फिलिंग भी कर पाएंगे। चॉइस फिलिंग के लिए आपको देखिए नीचे अलग से ऑप्शन दिया गया है।
संस्थाओं, व्यवसायों की प्राथमिकता का क्रम चयन। तो जैसे ही आपका पंजीयन इस पोर्टल पर हो जाता है तो यहाँ पर आकर आप रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं। तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए यहाँ पर आठवीं के सामने जो क्लिक here का ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक कर देंगे तो आपका जो रजिस्ट्रेशन पेज है वो यहाँ पर ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको देखिए कुछ डॉक्यूमेंट्स आपके पास होना चाहिए, जैसे कि आपकी समग्र आईडी, आपका जाति प्रमाण पत्र, आपकी आठवीं की अंक सूची, आय प्रमाण पत्र, मूल निवासी, आपका आधार कार्ड, एक पासपोर्ट साइज फोटो और आपकी सिग्नेचर। इतने सभी डॉक्यूमेंट्स आपके पास होना चाहिए, तभी आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। जैसे ही आपका फॉर्म यहाँ पर ओपन हो जाएगा, सबसे पहले आपको अपनी समग्र आईडी यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर अगर आपके पास डिजिटल जाति प्रमाण पत्र है तो यहाँ पर आप हाँ कर देंगे, और अगर आपके पास डिजिटल जाति प्रमाण पत्र नहीं है तो यहाँ पर आप नहीं के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना नाम लिख देना है इंग्लिश में, और बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पर आपको हिंदी में अपना नाम लिखना होगा। हिंदी में नाम लिखने के लिए आप गूगल इनपुट टूल का यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं, कहीं पर हिंदी में लिख के मोबाइल से आप लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको रिलेशन टाइप में अपने फादर या फिर अपने हस्बैंड का नाम आपको डालना है, तो वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर अपने फादर का नाम या फिर हस्बैंड का नाम जो भी आपने सेलेक्ट किया वो यहाँ से डाल देंगे। फिर यहाँ पर हिंदी में नाम लिखेंगे। उसके बाद अपनी मदर्स नेम आपको इंग्लिश में लिखना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे माता का नाम हिंदी में आपको लिखना है। आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका जेंडर यहाँ से आपको सेलेक्ट, कैटेगरी आपको अपना धर्म सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद अगर आप जम्मू कश्मीर से विस्थापित हैं तो वो यहाँ से आपको सेलेक्ट करना होगा। अगर आप पुलिस आई.टी.आई में एडमिशन लेना चाहते हैं तो वो यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद अगर आप एमपी के डोमिसाइल मतलब आप madhya pradesh के मूल निवासी हैं तो वो यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको परिवार की वार्षिक आय, सालाना आय यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद आप स्क्रॉल कर कर नीचे आ जाएंगे। अब यहाँ पर अगर आपके पास असंगठित कर्मकार का पंजीयन प्रमाण पत्र है तो वो यहाँ पर आप डाल देंगे। अगर आप हॉस्टल लेना चाहते हैं तो यहाँ से आप वो भी सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपसे पूछा जा रहा है आप आईएमसी स्कीम के तहत प्रवेश लेना चाहते हैं, एडमिशन लेना चाहते हैं, तो यहाँ पर देखिए इसका फीस भी दिखाया गया है। आपका जो फीस है यहाँ पर ज़्यादा लगता है, बट आपका जो सिलेक्शन है वो यहाँ पर कम परसेंटेज में भी हो जाता है। तो आपका एक साल का यहाँ पर पंद्रह हज़ार और दो साल का अगर आपका कोर्स है तो यहाँ पर आपको बीस हज़ार रुपये उसकी फीस पे करना पड़ेगा। तो अगर आप इससे एडमिशन लेना चाहते हैं तो यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने डीएसटी का ऑप्शन है, अगर आप डीएसटी से एडमिशन लेना चाहते हैं तो वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। डीएसटी का मतलब यहाँ पर डुअल सिस्टम ऑफ ट्रेनिंग से है। यहाँ पर आपका जो भी प्रशिक्षण होता है, आपका जो क्लासेस होती हैं वो आपके आई.टी.आई में होती हैं, और आपका जो ट्रेनिंग होता है वो आपको अलग से किसी बाहर किसी भी तरह के कारखाने में या किसी भी आपको कंपनी में ले जाकर कराया जाता है। उसके बाद यहाँ पर आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पर अगर आप किसी भी तरह की आपको डिसेबिलिटी है तो यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे। आप भूतपूर्व सैनिक हैं या फिर स्वतंत्रता संग्राम सेनानी हैं, अनाथ हैं या आई.टी.आई विभागीय से आप बिलोंग करते हैं, तो कोई भी कैटेगरी यहाँ से अगर आप बिलोंग करते हैं तो यहाँ से आप उसको रीड कर लें और उस पर आपको टिक कर देना है। उसके बाद नीचे आपको अपना क्वालिफिकेशन डालना होगा, आपकी जो शैक्षणिक योग्यता है उसका विवरण यहाँ पर आपको डालना है। तो हाईएस्ट क्वालिफिकेशन में अगर आपने ट्वेल्थ कर रखा है, ग्रेजुएशन या फिर पीजी कर रखा है तो वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे।
अदरवाइज यहाँ पर नॉट एप्लीकेबल का जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर आप क्लिक कर देंगे। और नीचे यहाँ पर आपको आठवीं क्लास की आपने जहाँ से भी अध्ययन किया है उसकी पूरी जानकारी आपको डाल देना है, जैसे कि विषय किस बोर्ड से आपने किया हुआ है, मार्क्स था या फिर ग्रेड सिस्टम था वो यहाँ से आप डाल देंगे। आपका पूर्णांक, प्राप्तांक और अगर ग्रेड सिस्टम था तो कौन सा ग्रेड है वो यहाँ से आप डाल देंगे, आपका परसेंटेज और आपने कब पास किया था, उसके अलावा आपका जो रोल नंबर है वो यहाँ पर आपको डाल देना है। उसके बाद नीचे आपको अपना कंप्लीट एड्रेस फिल कर देना है, जैसे कि आपका मकान नंबर, गली नंबर, ग्रामीण या शहरी क्षेत्र लगता है वो आपका राज्य, जिला, तहसील, विकासखंड, ब्लॉक या फिर ग्राम पंचायत, विधानसभा क्षेत्र का नाम और पिन कोड। ये सारी चीज़ यहाँ पर डालने के बाद अगर आपका वर्तमान पता और स्थायी पता एक जैसा ही है तो यहाँ पर वर्तमान पता और स्थायी पता सामान का जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर आप टिक कर देंगे तो आपका सारा एड्रेस यहाँ पर कॉपी पेस्ट हो जाएगा। उसके बाद सबसे लास्ट में यहाँ पर हम बात कर लें तो यहाँ पर आपको एक मोबाइल नंबर डालना होगा। मोबाइल नंबर आप स्वयं का डाल रहे हैं फिर परिजन का डाल रहे हैं वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर एक मोबाइल नंबर आपको डाल देना है और भी कोई ऑप्शनल नंबर अगर आप डालना चाहते हैं तो यहाँ पर डाल सकते हैं। अगर आपके पास ईमेल आईडी है तो वो ईमेल आईडी यहाँ पर आप डाल सकते हैं, कंपलसरी नहीं है, ऑप्शनल है। अगर है तो डाल दीजिए, अदरवाइज इसको आप ब्लैंक छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ नीचे चेक बॉक्स पर आपको टिक करना है, कैप्चा कोड डालकर सबमिट की बटन पर क्लिक करना है। सबमिट करते ही आपका जो एप्लीकेशन है वो सबमिट हो जाएगा। उसके बाद आपको एक पासपोर्ट साइज फोटो और सिग्नेचर अपना वहां पर अपलोड करना होगा, जिसके बाद इसका आप पेमेंट कर देंगे। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि जैसे ही आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा तो उसके बाद आपको इसकी चॉइस फिलिंग कराना होगा। चॉइस फिलिंग करने के लिए आप वापस से यहाँ होम पेज पर आ जाएंगे और जहाँ से आपने रजिस्ट्रेशन किया हुआ है तो उसी के नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा संस्थाओं का क्रम चयन। तो यहाँ से थर्ड ऑप्शन पर आप चले जाएंगे और आपको जो एक एप्लीकेशन नंबर रिसीव होगा और आपके मोबाइल नंबर पर एक पासवर्ड आएगा, तो वो application number, date of birth डालकर कैप्चा कोड डाल के आप सबमिट करेंगे। जो पासवर्ड आपको आया है वो पासवर्ड डाल के आप पासवर्ड रीसेट करेंगे। उसके बाद जिस भी ट्रेड से आप आई.टी.आई करना चाहते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ पर आपके सामने पांच ऑप्शन है आठवीं बेस पर, तो इसमें से किसी भी ट्रेड पर आप उसको यहाँ पर चॉइस कर सकते हैं और जिस भी ट्रेड में आपका नाम आएगा उसमें आप आगे एडमिशन। तो दोस्तों ये था कंप्लीट प्रोसेस आई.टी.आई आठवीं बेस से आप एडमिशन लेना चाहते हैं, इसका फॉर्म आप किस तरह से भर सकते हैं मैंने भी आपको ऊपरी तौर पर बताया है, बट ये बिल्कुल उसी तरह है जिस तरह आप दसवीं बेस से एडमिशन लेते हैं। उस पर मैंने वीडियो बनाया हुआ है, वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, तो वहां पर जाकर आप वो वीडियो वॉच कर सकते हैं। उसमें मैंने आपको कंप्लीट प्रोसेस बताया हुआ है, किस तरह आपको कंप्लीट फॉर्म फिलअप करना है, किस तरह से आपको चॉइस करना है, सारी चीजें मैंने आपको उसमें बताई हुई हैं, तो जाकर आप वीडियो वॉच कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। आई होप आप समझ गए होंगे आप आठवीं बेस से किस तरह आई.टी.आई में एडमिशन ले सकते हैं, कौन कौन सी ट्रेड आपके पास अवेलेबल है, किस तरह आपको इसके लिए अप्लाई करना है, सारी चीजें मैंने आपको इस वीडियो में बता दी हैं। आई होप आपको सारा प्रोसेस अच्छे से समझ में आ गया होगा और वीडियो आपको पसंद आया हो, वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे ऐसे ही कोई भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं अपने चैनल पर लाता हूं तो आपको सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन मिल सके।